How to fix OnePlus Nord CE flashlight turns on by itself problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में फ्लैशलाइट के जो ये प्रॉब्लम है इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों क्या हो रहा है, आपके जो फ्लैशलाइट है वो खुद ब खुद ऑन हो जाते हैं, अपने आप ही ऑन हो रहा है, ठीक है। तो अगर आपके मोबाइल के साथ भी ऐसा कुछ मिसबिहेव हो रहा है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये वीडियो दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे फ्लैश लाइट का जो ये प्रॉब्लम है इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, कभी-कभार ऐसा हो जाता है कि मिस टच हो जाते हैं या फिर डबल टच हो जाते हैं या फिर गलती से मोबाइल पे टच हो जाते हैं, तो उन सब के वजह से कई बार फ्लैश लाइट अपने आप ही ऑन हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि ये जो फ्लैश लाइट ऑन हो रहा है ये कहीं आपकी गलती से नहीं हो रहा है, तो आपको यही चेक करना है। क्योंकि दोस्तों कई बार पॉकेट में रखते हुए, ठीक है, या फिर, अ, फ़ोन को यूज़ करते हुए हम टच कर देते हैं, तब दोस्तों फ्लैश लाइट ऑन भी हो सकते हैं, ठीक है, अगर फ्लैश लाइट के बटन पे क्लिक हो जाते हैं तो। तो ये सारी चीज़ आपको ध्यान देना है। लेकिन मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा है, फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आपको करना क्या है, तो उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखना है। रिस्टार्ट करने के बाद आपका जो यहाँ पे फ्लैश लाइट है उसको जलाइए, ठीक है, बंद कीजिए, जलाइए, बंद कीजिए, जला के बंद कर दीजिए। उसके बाद थोड़ी देर वेट करके देखें, अगर सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए। सेफ मोड पे रिबूट करने के लिए आपको अपने पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, दबा के रखना है। उसके बाद पावर ऑफ के बटन पे दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है, ठीक है। जैसे ओके करेगा आपका जो मोबाइल है वो फास्ट मोड पे रिबूट हो जाएगा। जैसे होगा मोबाइल पासवर्ड देके मोबाइल को अनलॉक करें, थोड़ा सा वेट करें और चेक करके देखें। तो अगर सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो दोस्तों जाते हैं नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ। नेक्स्ट सॉल्यूशन पे दोस्तों आपको क्या करना है, सेटिंग ओपन करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, सिस्टम पर जाना है और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है। सॉफ्टवेयर अपडेट जैसे ही होगा दोस्तों आपका प्रॉब्लम भी उसी के साथ सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस ठीक है, बाई एनी चांस मान ले अगर आपका Problem Solved नहीं होते तो क्या करना है। तो दोस्तों सिस्टम पर जाके, ठीक है, सिस्टम पर जाके रीसेट पर क्लिक करके फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट करते ही दोस्तों आपका जो यहाँ पे प्रॉब्लम है फ्लैश लाइट का वो भी सॉल्व हो जाएगा उसी के साथ में। ठीक है, तो ये था दोस्तों आपका फ्लैश लाइट प्रॉब्लम सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा। Thanks for watching.